हाय, इस वीडियो में देखेंगे कैसे मैनुअली हम लोग एक leads को ऐड कर सकते हैं और कैसे एक कैंपेन को हम लोग उस लीड का साथ में अटैच कर सकते हैं। इसके लिए मैं ऑल leads पे क्लिक करके ऐड लीड पे क्लिक कर सकता हूं और एल्स ऐड लीड पे डायरेक्टली क्लिक कर सकता हूं। अब इस फॉर्म में name, email, mobile number, project, segment और कैंपेन इसको मैंडेटरीली फिल करना है। अभी मैं प्रोजेक्ट्स पे क्लिक करूंगा। अगर आप फर्स्ट टाइम कोई प्रोजेक्ट्स को यहाँ पे एंट्री कर रहे हैं तो आपको ओल्ड और न्यू में से न्यू को क्लिक करना है और प्रोजेक्ट नेम को टाइप करना है। और अगर सेम प्रोजेक्ट नाम पे ऑलरेडी आपने कोई एंट्री करके रखा है तो आपको ओल्ड टाइप करके ड्रॉप डाउन से उस प्रोजेक्ट को सिलेक्ट कर सकते हैं। सेगमेंट, सेगमेंट एक लेवल का जैसा है। अगर आप कोई leads को पर्टिकुलरली एक लेवल देना चाहते हैं, लाइक सोर्स का हिसाब से, लाइक ये फेसबुक से आए हैं या तो एक एक्सपो से आए हैं या तो ये दिसंबर मंथ्स पे आए हैं या तो आप इंडियन क्लाइंट्स हैं या ये प्लॉट के लिए हैं। अगर आप कोई leads को एक लेवल देना चाहते हैं और ये लेवल अगर आप फर्स्ट टाइम एंट्री कर रहे हैं आपका CRM पे, तो आप न्यू क्लिक करके लेवल का नाम दे सकते हैं। ये नेम अगर एग्जिस्टिंग नेम है तो आप ओल्ड पे क्लिक करें और ड्रॉप डाउन से उसको सिलेक्ट करें। Now campaign, पिछले वीडियो में हम लोग कैंपेन तैयार किए थे बैंगलोर प्रोजेक्ट का नाम पे। उस कैंपेन में हम लोग सारे मैसेज सीक्वेंस को ऑलरेडी शेड्यूल करके रखे हैं। लाइक इमीडिएटली कौन सा मैसेज जाना चाहिए, आफ्टर वन डे कौन सा मैसेज जाना चाहिए, आफ्टर टू डेज कौन सा मैसेज जाना चाहिए। तो इस तरीके से हम लोग ऑलरेडी कैंपेन बना के उसका अंदर सीक्वेंस में मैसेज को रेडी करके रखे हैं। उस कैंपेन को यहाँ पे कनेक्ट करनी है। Let me select it and now submit. किसी भी टाइम पे अगर आपको मैसेज भेजना बंद करना है तो आप इसको सिलेक्ट करके स्टॉप leads पे क्लिक कर सकते हैं। आप एक्शंस में एडिट बटन को क्लिक करके आप अपना डिटेल्स को कभी भी चेंज कर सकते हैं और कैंपेन को भी आप किसी भी टाइम चेंज कर सकते हैं।